नमस्कार मित्रों, आपके अपने यूट्यूब चैनल बे आपका स्वागत है। हम सभी जानते हैं कि भाग्य का लिखा कभी नहीं मिटता। आज इसी विशय पर आपको एक अद्भुत कहानी सुनाने जा रहा हूं। यह एक पंडित और यमदूत की कहानी है। मित्रों कहानी को ध्यान पूर्वक सुनियेगा। बहुत ही अच्छी कहानी है। आपके के मन की सभी संकाय दूर हो जाएगी। मित्रों एक समय की बात है। किसी गाव में एक ज्यानी पंडित रहता था। एक दिन वह अपने बच्पन के मित्र से मिलने के लिए दूसरे गाव जा रहा था। वह मित्र बच्पन से ही गुंगा और एक पैर से अपाहिच था। मित्र का गाव काफी दूर था। रास्ते में और भी कई छोटे छोटे गाव पड़ते थे। पंडित अपनी धुन में चला ही जा रहा था कि रास्ते में उसे एक और आदमी मिल गया। वह भी पंडित के साथ साथ चलने लगा। पंडित ने सोचा चलो अच्छा ही हुआ। साथ साथ चलने से सफर जल्दी कट जाएगा। चलते चलते पंडित ने उस आदमी से उसका नाम पूछा, तो उस आदमी ने अपना नाम महाकाल बताया, पंडित को यह नाम थोड़ा अजीब सा लगा, पर पंडित ने नाम के विशय में कुछ और पूछना उचित नहीं समझा, दोनों धीरे धीरे साथ में चल रहे थे, पंडित ने कहा ठीक है, और आदे की ओर चल दिया, तभी ही गाव में खबर फैली की एक व्यक्ति को भैसे ने मार दिया है, जैसे ही भैसे ने उस व्यक्ति को मारा ठीक थोड़ी ही देर में महाकाला गया, फिर चलते चलते दोनों एक दूसरे गाव के बाहर पहुचते हैं, जहां पर एक छोटा सा मंदिर बना था, ठहरने की व्यवस्था भी अच्छी लग रही थी, पंडित के मित्र का भी गाव वहां से दूर था, और रात्री होने वाली थी, तो पंडित ने कहा रात्री होने वाली है, पूरा दिन चलते चलते ठकान भी लग रही है, और भूख भी लगी है तो यही भोजन करके आराम कर लेते हैं सुभा आराम से आगे का सफर करेंगे महाकाल ने कहा ठीक है मुझे इस गाव में किसी को कुछ जरूरी सामान देना है तुम खाना खालो और आराम करो मैं बाद में आकर खालूंगा इतना कहकर वह चला गया लेकिन उसके जा सोचा यह महाकाल जहां भी जाता है वहां किसी ना किसी तरह की हानी जरूर हो जाती है कुछ तो गड़बड है लेकिन पंडित ने रात्री में महाकाल से इस बात का कोई जिक्र नहीं किया सुभा दोनों ने फिर अपने गंतव्य की और चलना प्रारंध कर दिया कुछ ही जाओ में भी कुछ जरूरी काम है तो मैं काम खत्म करके मैं आपसे कुछ आगे मिल लेता हूं यह कहकर महाकाल जाने लगा लेकिन इस बार पंडित आगे नहीं बढ़ा बलकि वही खड़ा होकर महाकाल को देखता रहा कि अब वह कहा जाता है और क्या करता है तभी लोगों क कि आवाजे सुनाई देने लगी कि किसी व्यक्ति को सांपने काट लिया है और वह मर गया है ठीक उसी समय महाकाल फिर से उस पंडित के पास पहुच गया लेकिन इस बार पंडित को सहन नहीं हुआ उसने महाकाल से पूछी लिया कि तुम जिस गाव में जाते हो वहां कोई कोई नुकसान जरूर हो जाता है क्या तुम मुझे बता सकते हो ऐसा क्यों होता है तब महाकाल ने जवाब दिया पंडित जी आप तो मुझे बहुत बड़े ज्यानी मालूम पड़े थे इसलिए मैं आपके साथ चलने लगा था क्योंकि ज्यानियों का संद बहुत अच्छा होता है परन्तु आप अभी तक समझ नहीं पाए कि मैं कौन हूं पंडित ने कहा मैं समझ गया हूं लेकिन मुझे कुछ शंका है अगर आप ही अपना उप्युक्त परिचय दे दे तो मुझे आसानी होगी तब महाकाल ने जवाब दिया मैं यम्दूत और यम्राज की आध् घबरा गया लेकिन खिर से हिम्मत करके पूछा अगर ऐसी बात है और तुम सच्मुच लृष ही यम्दूत हो तो बताव अगली मृत्यु किसकी है यम्दूत ने जवाब दिया अगली मृत्यु तुम्हारे हैं मित्र की है मैं जिससे तुम मिलने जा रहे हो और उसकी मृत् कि अच्छपन के सबसे घनिष्ट मित्र की मृत्यू हो जाएगी। इसलिए अच्छा यही होगा कि मैं अपने मित्र से मिलने ही ना जाओ। कम से कम मैं तो उसकी मृत्यू का कारण नहीं बनूंगा। महाकाल ने कहा तुम जो सोच रहे हो वह सब मुझे पता है मगर तुम्हारे अपने मित्र से मिलने ना जाने से नेती नहीं बदल जाएगी। तुम्हारे मित्र की मृत्यू निश्चित है और वह अगले कुछ ही क्षणों में होने वाली है। महाकाल के मुह से ऐसी बाते सुनकर पंडित को जटका लगा क्योंकि महाकाल ने उसके मन की बात जान ली थी जो एक साधारन व्यक्ति के लिए संभव नहीं है। अब पंडित को विश्वास हो गया कि यह महाकाल सचमुछ में ही यमदूत है। इसलिए वह अपने मित्र के मृत्यू का कारण न बने। इस कारण वह पीछे की ओर मुडा और अपने गाव की ओर जाने लगा। परंतु जैसे ही पंडित मुडा उसका मित्र तेजी से उसकी ओर आता दिखाई दिया। जो पंडित को देखकर अत्यंत प्रसन्न दिख रहा था। अपने मित्र के आने की गती को देखकर पंडित को ऐसा लगा जैसे कि उसका मित्र काफी समय से उसके पीछे ही आ रहा है। लेकिन वह बच्पन से ही गुंगा था और पैर से अपाहिच था। इसलिए ना तो पंडित तक पहुँच पा रहा था और ना ही पंडित को आवास दे कर रोग पा रहा था। लेकिन जैसे ही वह पंडित के पास पहुँचा। अचानक उसकी मृत्यू हो गई। पंडित हक्का बक्का होकर महाकाल की ओर देखने लगा जैसे कि वह पूछना चाह रहा हो कि आखिर क्या हुआ महाकाल ने पंडित की मन की बात समझ गया और बोला तुम्हारा मित्र पिछले गाव से ही पीछे पीछे आ रहा था लेकिन वह अपाहिज और गुंडा होने की वजह से तुम तक नहीं पहुँच सका उसने अपनी संपूर्ण ताकत लगा कर तुम तक पहुँचने की कोशिश की लेकिन बुढ़ापे में बच्पन जैसी ताकत नहीं होती इसलिए हृद्या घात के कारण तुम्हारे मित्र की मृत्यू हो गई क्योंकि तुमसे मिलने के लिए वह अपनी सीमाओं को लांगते हुए तुमसे मिलने के लिए पीछे-पीछे भाग रहा था इसलिए अपने मित्र की मृत्यू का कारण तुम ही बने हो अब पंडित को विश्वास हो चुका था कि सच्मुच में महाकाल एक यमदूत है और उसका कारिय जीवों के प्राण करना है पंडित एक ज्यानी व्यक्ति था इसलिए यह भी जानता था कि मृत्यू पर किसी का बस नहीं चलता सभी जीवों को एक न एक दिन तो मरना ही है यही सोचकर उसने अपने आप को संभाल लिया लेकिन अचानक पंडित के मन में स्वयंकी मृत्यू के बारे में जानने की इच्छा हुई इसलिए उसने महाकाल से कहा जब मृत्यू मेरे मित्र की होनी थी तो तुम शुरू से ही मेरे साथ क्यों चल रहे थे महाकाल ने जवाब दिया मैं तो सभी के साथ चलता हूँ और हर क्षन चलता रहता हूँ किन्तु लोग पहचान नहीं पाते क्योंकि लोगों के पास अपनी समस्याओं के अलावा किसी और व्यक्ति वस्तु या घटना के संदर्भ में सोचने वह उसे देखने समझने का समय ही नहीं होता तो पंडित ने कहा क्या तुम बता सकते हो मेरी मृत्यू कब और कैसे होगी तो महाकाल ने कहा कि किसी सामान्य जीव को यह जानना उप्यूक्त नहीं है क्योंकि कोई भी जीव अपनी मृत्यू के बारे में जानकर दुखी ही होता है लेकिन तुम घ्ञानी व्यक्ति प्रतीत होते हो और तुमने अपने मित्र की मृत्यू को जितनी आसानी से सहन कर लिया है उसे देखकर लगता है कि तुम अपनी मृत्यू के बारे में जान कर भी दुखी नहीं होगे तो सुनो तुम्हारी मृत्यू आज से ठीक छे महीने बाद आज के ही दिन किसी दूसरे राज्य में फांसी लगने से होगी और सबसे आश्चर्य की बात यह होगी कि तुम स्वयंखुशी से फांसी को स्वीकार कर लोगे इतना कहकर महाकाल जाने लगा क्योंकि महाकाल के पास पंडित के साथ चलते रहने का कोई कारण नहीं था पंडित भी अपने मित्र की यथा शक्ती कर्मकांड करके अपने गाव चला गया लेकिन कोई व्यक्ति कितना भी ज्यानी क्यों ना हो अपनी मृत्यों की बात जानकर व्यथित तो होता ही है और मृत्यों से बचने के लिए कुछ ना कुछ करता ही है तो पंडित ने भी किया, क्योंकि पंडित विद्वान था इसलिए उसकी ख्याती उसके राज्य के राजा तक थी, तो पंडित ने सोचा, राजा के पास तो कई ज्ञानी मंत्री होते हैं, तो मेरी मृत्यू से संबंधित समस्या का कोई न कोई हल निकाल ही लेंगे, पंडित यह सोचते हुए राज दर्बार में पहुँच जाता है और राजा को सारा वृत्तांत सुनाता है, उसे सुनने के बाद राजा शांत रहा, शाम को सभा लगी तो राजा ने अपने मंत्रियों को बात बताईए और उनसे सलाह मांगी, अंत में सभी ने विचार विमर्ष करक और यही रहे तो उसकी मृत्यू भी नहीं होगी, मंत्रियों की यह सलाह राजा को भी उप्युक्त लगी तो पंडित के रहने की व्यवस्था मेहल में कर दी गई और राजा के आदेश के बिना उस पंडित से किसी को भी मिलने नहीं दिया जाता था, लेकिन पंडित कहीं भ उसदीक आने लगा और वह भी दिन आ गया जब पंडित की मृत्यू होनी थी जिस दिन पंडित की मृत्यू होने वाली थी तो पंडित दर के मारे उस दिन जल्दी ही सो गया ताकि जल्दी से वह रात बीट जाए और अगला दिन आ जाए तो मृत्यू टल सकें लेकिन पंडित पंडित को स्वयन नेंद में चलने की बीमारी थी और इस बीमारी के बारे में वह स्वय भी नहीं जानता था आथ राजाया किसी वेद्य को इस बीमारी के बारे में बताने का तो प्रश्णी नहीं उठता पंडित अपनी मृत्यू को लेकर बहुत चिंतित था और नेंद में चलने की बीमारी तभी आती है, जब ठीक तरह से ना हो पा रही हो, तो उसी रात पंडित को नींद में चलने का दौरा पड़ा, वह उठा और महल से निकल गया, पंडित राजा का खास महमान था, इसलिए किसी पहरेदार ने भी नहीं रोका, और ना ही किसी तरह की वाले घोडे की पीठ में सवार होकर नींद में ही राज्य की सीमा के बाहर किसी दूसरे राज्य में चला गया, इतना ही नहीं वह दूसरे राज्य के राजा के महल में पहुच गया, और उस महल के पहरेदार ने भी उसे नहीं रोका और ना ही कोई पूछताच की, सभी सुभा हुली तो राजा ने पंदित को रानी के बगल में सोया हुआ देखा जिससे राजा बहुत क्रोधित हुआ पंडित को गिरफतार कर लिया गया पंडित को तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था कि आखिर दूसरे राज्य में और राजा के शयनकक्ष में कैसे पहुँच गया लेकिन वह सब सुनने वाला कौन था राजा ने पंडित को दर्बार में हाजिर करने का हुक्म दिया कुछ समय बाद पंडित को दर्बार में लाया गया यहां राजा ने पंडित को देखा और देखते ही इतना क्रोधित हुआ कि पंडित को फांसी पर चढ़ा देने का आदेश सुना दिया फांसी की सजा सुनकर पंडित कांप गया फिर भी कुछ हिम्मत कर राजा से कहा महाराज मैं नहीं जानता कि राज महल में कैसे पहुँचा मैं यह भी नहीं जानता हूँ कि आपके शयन कक्ष में कैसे आया और आपके राज्य के किसी पहरेदार ने रोका क्यों नहीं लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि आज मेरी मृत्यू होनी थी और होने भी जा रही है राजा को यह बात थोड़ी अटपटी लगी राजा ने पूछा तुम्हें कैसे पता कि आज तुम्हारी मृत्यू होनी है तुम कहना क्या चाहते हो राजा के इस सवाल के जवाब में पंडित ने पिछले छे महीने की कहानी बता दी और कहा महाराज मेरा क्या किसी भी सामान्य व्यक्ती में इतना साहस नहीं कि वह राजा के शयनकक्ष में राजा की उपस्थिती में रानी के पास सो जाए राजा को पंडित की बात में थोड़ा सत्यता दिखाई दिया परंतु उसने सोचा यह मृत्यू से बचने के लिए महाकाल और अपनी मृत्यू की भविश्यवानी का बहाना बना रहा है इसलिए राजा ने पंडित से कहा यदि तुम्हारी बात सत्य है और आज तुम्हारी मृत्यू का दिन है तो जैसा की महाकाल ने तुमसे कहा था तुम्हारी मृत्यू का कारण मैं नहीं बनूंगा लेकिन अगर बात जूठी निकली तो निश्चित ही आज तुम्हारी मृत्यू का दिन होगा। क्योंकि पडोसी राज्य का राजा उसका मित्र था इसलिए उसने तुरंत सिपाहियों के हाथ दूसरे राज्य के राजा को पत्र भेजा और पंडित की बात की सत्यता का प्रमाण मांग शाम तक भेजे गए सैनिक लोटे और उन्होंने बताया कि महाराज पंडित जो कह रहा है वह पूर्णता सत्य है। दूसरे राज्य के राजा ने पंडित को रहने के लिए अपने ही महल में संपूर्ण व्यवस्था कर रखी थी और पिछले छे महीने से पंडित राजा का महमान था। कल राजा अंतिम बार इसके ही कक्ष में मिले थे, और इसके बाद इस राज्य में कैसे पहुँच गया इसकी जानकारी किसी को भी नहीं है, इसलिए उस राज्य के राज्य के अनुसार पंडित को फांसी की सजा देना उचित नहीं है. लेकिन अब राज्य के लिए एक नई समस्या आ गई, क्योंकि उसने बिना कुछ जाने ही पंडित को फांसी की सजा सुना दी थी, इसलिए अगर पंडित को फांसी न दी जाए, तो राज्य के कथन का अपमान हो जाता है, और अगर राज्य के द्वारा दी गई सजा का मान खा जाएं तो पंडित की बिना वजह ही मृत्यू हो जाएं। राजा ने अपने सभी मंत्रियों से इस बात की चर्चा की। सभी मंत्रियों ने सुझाव दिया कि महाराज पंडित को एक कच्चे सूथ से फासी लगवा दें। इससे आपके कथन का भी मान रह जाएगा और कच्चे सूथ के धागे से पंडित को भी फासी नहीं लगेगी और उसके प्राण बच जाएंगे। राजा को यह सुझाव अच्छा लगा उसने ऐसा ही आदेश सुना दिया। पंडित के लिए कच्चे धागे के सूथ का फासी का फंडा बनाया गया है। और नियम के अनुसार पंडित को फासी पर चढ़ाया जाने लगा है। सभी लोग खुश थे कि ना तो पंडित मरेगा और ना ही राजा का वचन जूठा पड़ेगा। पंडित को भी विश्वास था कि सूथ के धागे से तो उसकी मृत्यू हो ही नहीं सकती। इसलिए वह भी खुशी-खुशी फासी पर चढ़ने को तयार था। जैसा कि महाकाल ने उससे कहा था लेकिन जैसे ही पंडित को फासी दी गई सूथ का धागा तो तूट गया। लेकिन तूटने से पहले उसने अपना काम कर दिया था पंदित के गले की नस सूत के धागे से कट चुकी थी और पंदित जमीन पर पड़ा तडप रहा था। हर धड़कन के साथ उसके गले से खून की फुहार निकल रही थी और देखते ही देखते पंडित का शरीर पूरी तरह से शांत हो गया। सभी लोग आश्चर्यच कित्थे पंडित को मरते देख रहे थे। किसी को विश्वास ही नहीं हो रहा था कि इस कमजोर के धागे से किसी की मृत्य हो सकती है। लेकिन घटना घट चुकी थी। निती ने अपना काम कर दिया था। मित्रो जो होना होता है वो होकर ही रहता है। हम चाहे जितनी भी सावधानिया बरतें। जितना भी उपाय कर ले लेकिन हर घटना और घटना का पूरा प्रणाली पहले से ही तय होता है। जिसे हम थोड़ा सा भी इधर उधर नहीं कर सकते। इसलिए ईश्वर ने हमें भविश्य जानने की क्षमता नहीं दी है ताकि हम अपने जीवन को ज्यादा बहतर तरीके से जी सकें और यही बात उस पंडित पर भी लागू होती है। यदि पंडित ने महाकाल से अपनी मृत्यू के बारे में ना पूछा होता तो छे महीने राजा की कैद में रहकर डरडर के जीने की वजह ज्यादा बहतर जिन्दगी जीता। इसलिए जो भी हो रहा है वह भगवान की इच्छा से ही हो रहा है। हमें हमेशा भगवान के उपर भार छोड़ कर अपना कर्तव्य निभाना चाहिए और हमेशा खुशी से जीवन जीना चाहिए। यहीं जीवन का सबसे बड़ा रहस्य है।